हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Bharat heavy electronics limited Jhansi की तरफ से ITI Pass candidate के लिए अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। तो सारा कुछ कवर करने वाले आज की इस वीडियो में कि क्या कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, आपका एप्लीकेशन फीस लगेगा या फिर नहीं लगेगा, एग्जाम होगा या फिर डायरेक्ट मेरिट बनेगा, सारा कुछ देखने वाले आज की इस वीडियो में। कौन-कौन से लोग किस किस स्टेट वाले को यहाँ पे मौका दिया गया। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए तो जरूर जरूर सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर लीजिएगा ताकि इसी तरह वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। डिस्क्रिप्शन में आपको एडवर्टाइजमेंट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके सारा एडवर्टाइजमेंट को एक बार केयरफुली जरूर से जरूर रीड कर लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जो जो नए मेंबर है, नए कैंडिडेट जरूर से जरूर ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे आपको बहुत सारे अपडेट देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और जो नोटिफिकेशन है, विज्ञापन संख्या तीन ऑब्लिक दो हज़ार बाईस, पंद्रह अक्टूबर के डेट में नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। अगर यहाँ पे बात करें तो झांसी आईटीआई उत्तीर्ण अभ्यर्थी से अधिनियम 1961 अनुसार सत्र 22-23 हेतु निम्नवर्ग व्यवसाय शिक्षुता प्रशिक्षण ट्रेड अप्रेंटिसशिप हेतु आवेदन आमंत्रित करता है। तो कौन-कौन से लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, सबसे पहले अनिवार्य जो अर्हता यहाँ पे दिया गया उसके बारे में देखिए। तो यहाँ पे देखिए, आप डीपली यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हाई, तो सबसे पहले हाई स्कूल में प्राप्त अंक प्रतिशत कि आपका सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग मतलब अनरिजर्व और ओबीसी में आपको बोला गया है कि 60% कम से कम होना चाहिए। अगर आपका टेंथ क्लास में 60% से कम है तो आप भेल अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। वहीं अगर हम बात करेंगे कि एससी और एसटी के लिए यहाँ पे बताया गया है कि 55% कम से कम होना चाहिए या उससे अधिक वाले कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रेलवे में आपको मिनिमम 50% देखने को मिलता है, चाहे किसी भी कैटेगरी से बात करें, पर यहाँ पे भेल की तरफ से जो अप्रेंटिसशिप निकाला गया है उसमें आपको सामान्य या फिर पिछड़ा जाति में 60%, एस टी एस सी में 55% मांगा गया है। वहीं अगर हम एज लिमिट का बात करें तो 1/10/2022 को न्यूनतम आयु सीमा आपको 18 साल होना चाहिए और मैक्सिमम आपका 27 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर बात करते हैं कि सर्टिफिकेट का, तो यहाँ पे देखिए एनसीवीटी भी अप्लाई कर सकता है और एससीवीटी दोनों यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नियमित होना चाहिए जो 20 से 22 के मध्य आईटीआई उत्तीर्ण हो। कौन सा सेशन बोला है तो बीस, 2020 से लेके 22 के बीच अगर आप ITI Pass candidate है तो ही आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। भेल झांसी के कर्मचारी, मृतक, सेवानिवृत्त, उसके बाद कार्यरत के श्रमित पुत्र, पुत्री, पति, पत्नी को 3 वर्ष का अतिरिक्त छूट यहाँ पे देखने को मिलेगा जो भेल के कर्मचारी हैं उनके लिए। अगर वहाँ पे बात करें नेक्स्ट की आईटीआई में प्राप्त अंक का प्रतिशत कितना होना चाहिए, टेंथ में देख लिया कि मिनिमम क्या है। वहीं अगर आईटीआई में बात करेंगे तो यहाँ भी आपको सेम टेंथ के ही मार्क्स पे आधार पे यहाँ पे बताया गया है कि अगर अनरिजर्व और ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो 60% मिनिमम होना चाहिए, एसटी एससी से बिलोंग करते हैं तो 55% आपको यहाँ पे होना चाहिए। ये सारा कुछ बातों को आपको बताया गया है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि कौन-कौन से लोग और क्राइटेरिया यहाँ पे क्या बताया गया है एलिजिबल के रिगार्डिंग कि, कि इस आवेदन के पूर्व किसी संस्थान में अधिनियम 1961 के अंतर्गत प्रशिक्षण प्राप्त नहीं किया है अथवा प्रशिक्षण हेतु नाम पंजीकरण नहीं हुआ है एवं किसी कारखाने में एक वर्ष या उससे अधिक का अनुभव ना हो। मतलब इससे पहले कहीं अब अगर आप अप्रेंटिसशिप कर चुके हैं या फिर कर रहे हैं या फिर आपके पास एक साल से ज़्यादा का वर्क एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार के व्यवसाय शिक्षण विभाग द्वारा जारी आईटीआई अंक तालिका, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान द्वारा जारी अस्थायी अंक तालिका स्वीकार नहीं किया जाएगा। यहाँ पे सीधा सीधा बता दिया गया है। और आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया डॉट जी ओ वी पे अभी तक अपने 100% प्रोफाइल नहीं कंप्लीट किया, अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कंप्लीट किया, तो पहले वहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल 100% कंप्लीट करने के बाद ही आवेदन करना है। तो चलिए आप सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है कि किस किस ट्रेड वालों को यहाँ पे मौका दिया गया है वो देख लीजिए। तो टोटल अगर हम यहाँ बात करते हैं तो टोटल यहाँ पे आठ ट्रेड वालों को बुलाया गया है अप्रेंटिसशिप के लिए। कौन कौन से है एक बार देख लीजिए सभी। तो यहाँ पे अगर आप बात करोगे आठों ट्रेड के बारे में तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फीटर है, टर्नर है, मशीनिस्ट है, इलेक्ट्रॉनिक्स जो मैकेनिक्स है, इलेक्ट्रीशियन है, वेल्डर, गैस इलेक्ट्रिक दोनों है, डॉट्समैन से आपका है और प्रोग्रामिंग है, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट पासा का यहाँ पे दिया गया। टोटल अगर वैकेंसी का बात करेंगे तो फीटर में तेईस है, टर्नर में दो है, मशीनिस्ट में तीन है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स में दो है, इलेक्ट्रीशियन में अठारह है, गैस वेल्डिंग में आठ है, डॉट्समैन में आपका तीन है और पासा में आपका दो वैकेंसी देखने को मिलेगा। आपका अप्रेंटिसशिप का ड्यूरेशन का बात करें तो बात करें तो टोटल आपको देखिए 61 पोस्ट पे यहाँ पे अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया है। देखिए लागू आरक्षण और यहाँ पे प्रतिशत एवं आयु में छूट आपको कितना देखने को मिलेगा वो आप देख सकते हो। तो यहाँ पे देखिए अनुसूचित जनजाति में 21 परसेंट आरक्षण आपको देखने को मिल रहा और यहाँ पे अनुसूचित जनजाति में 1 परसेंट देखने को मिल रहा। वहीं अगर अन्य पिछड़ा वर्ग में बात करेंगे नॉन क्रीमी लेयर में तो सत्ताईस परसेंट तक छूट देखने को मिल रहा और ईडब्ल्यूएस में आपका दस परसेंट, शारीरिक रूप से विकलांग में आपका चार परसेंट देखने को मिल रहा। आयु में अगर बात करेंगे तो अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो आपको पाँच साल का छूट देखने को मिलेगा। ओबीसी से आप बिलोंग करते हो तो तीन साल का छूट देखने को मिलेगा और शारीरिक रूप से विकलांग मतलब पीडब्ल्यूडी से आप बिलोंग करते हो तो आपको दस साल का छूट देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें तो ये सारा जो छोटा छोटा टर्म एंड कंडीशन है वो आपको यहाँ पे बताया गया है कि आपको यहाँ पे जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पे आपको जो जिस भी कार्ड से आप बिलोंग करते हैं रिजर्वेशन क्लेम के लिए आपको कास्ट सर्टिफिकेट प्रस्तुत करना होगा। ठीक है, ये सारा कुछ बातों को आपको यहाँ पे बताया गया है। सामान्य निर्देश भी आपको देख लेना है एक एक करके। और इसका बात करें कि जो मेरिट लिस्ट है इसका वो आपको इसके ऑफिशियल वे, वेल के वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगा हम आपको जरूर से जरूर इन्फॉर्म कर देंगे। उसके लिए आपको कोई भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन करके रख देना है ताकि जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई भी नोटिफिकेशन है वो नोटिफिकेशन मिस ना हो और सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। चयन पात्र उम्मीदवार द्वारा लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर वारीयता मतलब मेरिट लिस्ट तैयार होगा। इसमें आपका एग्जाम होने वाला है। एग्जाम में जो आप प्रतिशत, जितने प्रतिशत अंक प्राप्त करोगे, जितना क्वेश्चन बनाओगे, उसके अनुसार आपका मेरिट जो है डिसाइड होगा और उसी के अनुसार आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाएगा। और उससे पहले आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया पे अभी तक आप हंड्रेड परसेंट प्रोफाइल कंप्लीट नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा। और ये ऑल ओवर इंडिया के लिए भर्ती है, ऑल इंडिया भर्ती, कोई भी किसी भी देश के कोने से, किसी भी राज्य जिले से इसका जो फॉर्म है वो आवेदन कर सकता है। इसमें आपको कोई भी परमानेंट एम्प्लॉय के तौर पे रखने का यहाँ पे वादा नहीं किया जा रहा। नो गारंटी एम्प्लॉय के तहत आपको सिर्फ एक साल का आप अप्रेंटिसशिप के लिए बुलाया जा रहा है। चरणबद्ध प्रक्रिया है, देख लीजिए। प्रथम चयन में आपको बोला गया अप्रेंटिसशिप साइट पर रजिस्ट्रेशन करना है, मतलब अप्रेंटिसशिप इंडिया पे आपको रजिस्ट्रेशन कर देना है और वहाँ से आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिलेगा। अगर वहीं बात करें द्वितीय चरण में, तो अप्रेंटिसशिप साइट पर जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो उसके बाद आपको इस्टेब्लिशमेंट सर्च में जाना है भेल झांसी में, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ये दिया हुआ है। इस रजिस्ट्रेशन आपको सर्च अपॉर्चुनिटी वाले सेक्शन पे जाके इस कोड को डालना है और वहाँ पे आपको भेल झांसी दिखे दिखेगा, उस पर क्लिक करके आप जिस भी ट्रेड से हो उस ट्रेड से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और भाई यहाँ पे देखिए एक नोट करके बात को बताया गया कि किसी भी अन्य प्रकार से आवेदन स्वीकार नहीं होगा, मतलब इसके माध्यम ऑफलाइन करते हुए किसी अन्य तरीका से मेल करते हो तो वो एप्लीकेशन यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं होगा। तो जो भी आपको एप्लीकेशन प्रिंट मिलेगा वो आपको भविष्य के लिए संभाल कर रखना है। और यहाँ पे बात करें कि कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट होना चाहिए आपके पास, तो देख लीजिए ऑनलाइन आवेदन पत्र जो पूर्णतः एक्नॉलेजमेंट स्लिप होना चाहिए। दूसरा आपका अप्रेंटिसशिप इंडिया द्वारा जारी किया हुआ पंजीकरण क्रमांक होना चाहिए। हाई स्कूल अंक तालिका होना चाहिए, मतलब मार्कशीट। हाई स्कूल उत्तीर्ण प्रमाण पत्र होना चाहिए जिसमें जन्म तिथि अंकित हो अथवा जन्म प्रमाण पत्र होना चाहिए। राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार के व्यवसायिक शिक्षा विभाग एनसीवीटी या फिर एससीवीटी का आईटीआई का आपका मार्कशीट होना चाहिए। आधार कार्ड होना चाहिए। अन्य पिछड़ा वर्ग एसटी एससी ओबीसी जिस भी कार्ड से बिलोंग करते हैं उसका आपका प्रमाण पत्र होना चाहिए। यदि जीएसएल झांसी के के वर्तमान मृतक कर्मचारी के पुत्र पुत्री पत्नी पति हो तो उन्हें निम्न में से किसी एक दस्तावेज के प्रति संकलन करना होगा, जिसमें आपका कर्मचारी माता पिता पत्नी का मेडिकल टोकन या फिर आपका कर्मचारी माता पिता पत्नी मृतक कार्यालय भाग दो आदेश के प्रति एवं साथ में कोई ऐसा दस्तावेज जिसे मृतक कर्मचारी एवं आवेदक का संबंध अंकित हो, तो ये सारा आपको यहाँ पे अंकित करना होगा। वहीं पे अगर बात करें लास्ट में तो चयनित शॉर्टलिस्टेड अभ्यर्थी को मूल प्रमाण पत्रों की जांच में सफल होने पर उनकी उम्मीदवारी स्वतः निरस्त कर दी जाएगी एवं उनके स्थान पर प्रतीक्षा सूची में वारीयता अभ्यर्थी को प्रवज जांच के हेतु बुलाया जाएगा। अगर यहाँ पे आप फर्जी डॉक्यूमेंट देते हो, रॉन्ग डॉक्यूमेंट देते हो तो आपको डीवी के टाइम रिजेक्ट कर दिया जाएगा और जो वेटिंग लिस्ट रहेगा उसमें से कैंडिडेट को वहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा।
यहाँ पे देखिए फैक्स, ईमेल या अन्य किसी माध्यम से आवेदन स्वीकार नहीं होगा, पहले आपको बता दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन भरने की जो प्रारंभ तिथि है 16 तारीख से रात्रि के आपका 12 बजे के बाद से स्टार्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें कि अंतिम तिथि, तो आपको देखिए इकतीस दस दो हज़ार बाईस तक अंतिम तिथि है। और लिखित परीक्षा का जो तिथि यहाँ पे दिया गया है 12 नवंबर के आसपास आपका एग्जाम होगा, जिसका नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा हम आपको जरूर जरूर अपडेट कर देंगे। और जो इसका फाइनल सिलेक्शन लिस्ट है वो आपको साइट पे पब्लिक किया जाएगा, तो जब लिस्ट आएगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। रेलवे का तीन अप्रेंटिसशिप का फॉर्म अभी भरा रहा, नहीं भरे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, फटाफट भर दीजिएगा। क्योंकि अगर बात करें तो छः हज़ार पाँच सौ से आसपास आपका रेलवे से अप्रेंटिसशिप का भर्ती का फॉर्म जो ऑल ओवर इंडिया के लिए निकला है। तो चलिए मिलेंगे अगली वीडियो, अगली मेरिट, अगली ज्वाइनिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।